नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से PFMS खाते से भुगतान का कैशबुक संधारण किस प्रकार से करेंगे, इसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। 2022 से पहले पुराना खाता के माध्यम से यानी कि खाता पर ही राशि आती थी और उस राशि का किस प्रकार से खर्च करना है, किस मद में, उसको लिखा जाता था कैशबुक और लेजर बुक में। लेकिन 2022 के पहले यानी कि नवंबर दिसंबर 2021 में उस खाते को शून्य कर दिया गया है और अब जनवरी 2022 से नया खाता जो कि PFMS के माध्यम से भुगतान करने के लिए खोला गया है। जिस महीना में, ध्यान रखना है कि जिस महीना में राशि नहीं आई है तो आय व्यय के विवरण में उस तिथि को, उस महीने की तिथि को नील रखेंगे और जिस महीने में PFMS के माध्यम से PPA_Generate कर वेंडर को भुगतान किया गया है उस महीने का विवरण यानी कि उसका पूरा डिटेल, PPA का डिटेल, कब PPA_Generate किया गया, कितनी राशि आई, कितनी राशि वेंडर को दिया गया, सारा डिटेल उस कैश बुक में निर्धारित करना है। आपको सुविधा के लिए इस बात को ध्यान रखना है कि PPA का जो जनरेट होता है, PPA बैंक से फिर वापस आता है उसका रिसीविंग, तो उसको आप सुरक्षित रखेंगे। उसके बाद आगे क्या है, किस प्रकार रजिस्टर हम लोग बनाएंगे उसकी चर्चा करते हैं। हो सकता है जो जो समय बीतते जाएगा इसमें कुछ और सुधार होगा, आप किस प्रकार से खाता को मेंटेन करेंगे, कैशबुक को किस प्रकार से संधारित करेंगे, वह आगे हम लोग जो जो सुधार होते जाएगा उसकी जानकारी प्राप्त करते जाते हैं। फिलहाल हम लोग कुछ बारीकियों को यहाँ समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले रजिस्टर का फॉर्मेट का नमूना इस प्रकार से आपको बना लेना है, या तो फिर यदि बाज़ार में उपलब्ध है, स्टेशनरी जहाँ पे किताब दुकानें हैं वहाँ पे यदि उपलब्ध है यह रजिस्टर तो आप वहाँ से भी ले सकते हैं। लेकिन यदि यह उपलब्ध नहीं है तो वैसी स्थिति में आप प्लेन कागज़ पे ऐसा खाका बनाकर आप उसको सही रूप से, डिटेल रूप से वर्णित करते चलेंगे। तो रजिस्टर का फॉर्मेट का नमूना इस प्रकार से हो सकता है कि क्रम संख्या यहाँ पे लिखा रहेगा, दूसरे स्थान पे PPA_Generate दिनांक यानी कि PPA कब जनरेट किया गया उसकी तिथि यहाँ पे होगी दूसरे कॉलम में। फिर तीसरे कॉलम में PPA का क्रमांक यानी कि हर PPA में क्रमांक लिखा रहता है, क्रम संख्या होती है, उसको यहाँ पे लिखना है आपको। उसके बाद चौथे नंबर पे हम लोग विवरण देखेंगे, यानी कि वह जो राशि आई, वह जो अमाउंट आई तो वह किस मद से आई उसको यहाँ पे विवरण में भरना है। फिर उसके बाद वेंडर विवरण है पांचवा में, फिर छठा है कुल राशि, फिर सातवां है वास्तविक भुगतान दिनांक यानी कि वास्तविक भुगतान कब हुई उसका दिनांक देंगे। जब PPA का रिसीविंग आपको जो बैंक है उसके माध्यम से या तो जिस माध्यम वेंडर के माध्यम से यदि प्राप्त होती है तो यहाँ पे वास्तविक भुगतान तिथि लिखाएगी। उसके बाद लिमिट राशि, कितनी राशि आई है उसको लिखेंगे। फिर शेष लिमिट राशि यानी कि भुगतान करने के बाद वेंडर को देने के बाद क्या शेष राशि बचती है उसको नौवें कॉलम में लिखेंगे। तो इस प्रकार से रजिस्टर का फॉर्मेट का नमूना हम लोग बना लेंगे, या तो फिर यदि बाज़ार में अवेलेबल है बुक स्टॉल पे तो वहाँ से भी आप ले सकते हैं। तो एक हम यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे समझने का प्रयास करते हैं हम लोग मिल करके। तो नंबर एक है क्रम संख्या, PPA_Generate दिनांक। सपोज कीजिए कि आपका PPA_Generate 25/3/2022 को हुआ है, तो यहाँ पे 25/3/2022 लिख डालेंगे। उसके बाद तीसरे में पीपीए क्रमांक, उसी पीपीए में जो जनरेट हुआ है उसी में एक क्रम संख्या लिखी हुई होती है, आप यहाँ पे लिख देंगे। तो यह हमने लिखा है एक काल्पनिक तौर पे 04826 है, तो उसमें पीपीए में जो आपका होगा उसी को लिखेंगे। फिर उसके बाद विवरण है पार्टिकुलर, तो यह जो राशि आई थी यानी कि लिमिट राशि है वह किस मद से किस माध्यम से आई थी, तो जिस माध्यम से आई उसे यहाँ पे लिखेंगे विवरण में कि एसएस से प्राप्त राशि हुई। उसके बाद पांचवा है कि वेंडर विवरण, यानी कि किस वेंडर को आपने PPA_Generate कर उस उसे प्रधान शिक्षक यानी कि जो प्रधान शिक्षक है और जो स्कूल के सचिव है उसके द्वारा सिग्नेचर कर आप दिए होंगे, तो किसको दिए उसका वेंडर विवरण, तो यहाँ पे लिखेंगे जो वेंडर विवरण है उसे देंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा संतोष इंटरप्राइजेस। उसके बाद कुल राशि, कितनी राशि उस वेंडर को दिया गया तो वह लिखनी है, तो यहाँ पे दस हज़ार मैंने लिखा है। उसके बाद वास्तविक भुगतान दिनांक, तो वास्तविक भुगतान दिनांक यह आपको पता चलेगा जब पीपीए का रिसीविंग आपको प्राप्त होगा, तो यह 30/3/2022 है, तो यह हमने काल्पनिक लिखा है, आप लिखेंगे वास्तविक जो एक्चुअल है। उसके बाद लिमिट राशि, लिमिट राशि में जिस महीने में आपको जितनी राशि प्राप्त हुई है उस राशि को लिखेंगे, तो यहाँ पे हमने पच्चीस हज़ार रुपया लिखा है। तो आपने वेंडर को संतोष इंटरप्राइजेज को कुल राशि भुगतान किया है दस हज़ार और आपको प्राप्त हुई थी पच्चीस हज़ार, तो इसमें से शेष जो लिमिट राशि है उसमें बच जाती है पंद्रह हज़ार रुपये। उसके बाद आगे भी उसी प्रकार से बना सकते हैं। सपोज कीजिए कि दूसरे क्रम संख्या में आपने किसी महीने में, चलिए बीस पाँच बाईस को PPA_Generate किया, तो यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद पीपीए क्रमांक, तो पीपीए क्रमांक कुछ भी जो होगा आपका जो पीपीए में उसको लिख देंगे। फिर विवरण किससे प्राप्त हुई, तो यह भी एसएसए से प्राप्त हुई। उसके बाद किस वेंडर को दिया, तो जिस वेंडर को दिया फिर यहाँ पे लिख देंगे संतोष इंटरप्राइज या अन्य किसी को दिए हैं किसी सामान को, किसी मटेरियल्स को प्राप्त करने के लिए, तो उसका यहाँ पे नाम जाएगा। फिर कुल राशि, कितनी राशि दिए, तो आपने उसे पच्चीस हज़ार रुपया दिया।
तो यहाँ पे लिख देंगे। और वास्तविक भुगतान दिनांक, फिर मैं इसकी पुनरावृत्ति कर दूं कि जब पीपीए बैंक चला जाएगा और उसके बाद रिसीविंग मिलेगा तो उसमें वास्तविक भुगतान तिथि ज़रूर लिखी रहती है, उसको यहाँ पे लिख डालेंगे। तो यहाँ पे पुनः उसी प्रकार से काल्पनिक तौर पे लिख देता हूँ बीस पच्चीस पाँच बाईस। पीपीए जो जनरेट होता है उसकी जो तिथि, उसकी जो समय सीमा होती है वह लिमिट होती है कि कब PPA_Generate हुआ, उसके बाद अंतिम तिथि कब है, और सात से आठ दिन में उसकी वह जो पीपीए है वह निरस्त हो जाती है यदि आप उतने समय में उसको नहीं बैंक में जमा किए तो। उसके बाद लिमिट राशि है, तो कल यहाँ पे लिमिट राशि आपको उस महीने में पच्चीस हज़ार रुपया ही सपोज कीजिए कि प्राप्त हुआ, तो आपने वेंडर को भुगतान किया पच्चीस हज़ार रुपया और लिमिट राशि थी पच्चीस हज़ार रुपया, तो इस प्रकार से शेष लिमिट राशि यहाँ पे शून्य आपको दर्शा देना है। तो यह हुआ कि रजिस्टर का फॉर्मेट का नमूना जिसमें आप पीपीए किस प्रकार से कब जनरेट किए, कब उसका भुगतान किए वेंडर को, वास्तविक और उसके बाद शेष राशि कितनी बची हुई, इसको हम लोग समझने का प्रयास किया। उसके बाद कैश बुक का संधारण आपको इस प्रकार से करना है। कैश बुक बाज़ार में अवेलेबल है, इसे आप ले सकते हैं या तो फिर प्लेन पेपर पर भी बना सकते हैं यदि आप बनाने के लिए सक्षम हैं तो। तो इधर रिसिप्ट होता है प्राप्ति यानी कि आय, उसके बाद इसके राइट हैंड में देखिएगा कि पेमेंट्स भुगतान यानी कि व्यय किया गया, यह लिखा हुआ रहता है। इसमें दिनांक रहेगा कि कितनी राशि आप कब प्राप्त किए, तो यह तो, अ, PFMS के माध्यम से PPA_Generate होकर के वेंडर को भुगतान किया जाता है, तो उस अनुसार से जो सूची, अ, विभाग की ओर से प्राप्त होगी उस अनुसार से आपको आंकड़ा हमेशा एकत्रित करते रहना है। तो जब दि-, जिस दिनांक को रा-, राशि प्राप्त हुई यहाँ पे दिनांक लिख देंगे, तो कुछ यहाँ पे काल्पनिक तौर पे लिख देते हैं बीस चार बाईस, और विवरण में क्या किस मद से प्राप्त हुई तो यहाँ पे लिख देंगे एस एस ए से प्राप्त राशि। उसके बाद खाता पृष्ठ यानी कि लेज़र का, तो आप याद कीजिए कि 2022 के पहले लेज़र बुक और कैश बुक का संधारण होता था, तो शायद हम यहाँ पे थोड़ी सी कन्फ्यूज़न में है, संदिग्धता में है। जब क्लियरेंस होगा तो इस बात की मैं पुष्टि करूँगा कि इस बार लेज़र बुक का संधारण होगा या नहीं होगा, हम फिलहाल बताने से असमर्थ हूँ। जब यह क्लियर होगा तो फिर हम लोग अगले वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे। तो लेज़र बुक खाता यानी कि खाता पृष्ठ लेज़र बुक का यहाँ पे जो संख्या है वह लिख देनी है।
तो यह जीरो दो कर दिए और रकम कितनी रकम प्राप्त हुई यहाँ पे लिखेंगे। तो चलिए रकम में हम पुनः पच्चीस हज़ार रुपया लिख देते हैं और इस प्रकार से किस किस तिथि को प्राप्त हो रही है यहाँ पे लिखते चलेंगे। फिर इक्कीस पाँच बाईस को प्राप्त हुई और किस मद से इसी प्रकार से लिखेंगे। और लेज़र बुक का, तो लेज़र बुक के स्थान पे रजिस्टर का जो फॉर्मेट होगा शायद इसी को लिखा जाएगा, इसी क्रम में होगा। तो लेज़र बुक का संभवतः स्थान यह जो PPA_Generate का यह जो नमूना फॉर्मेट है और इसमें किस प्रकार से वेंडर को देना है लेना है, इस प्रकार से यह हो सकता है कि लेजर बुक का स्थान यही ले ले। जब क्लियरेंस होगा, मैं बार बार कह रहा हूँ, तो इसकी चर्चा हम लोग पुनः अगले वीडियो में करेंगे। उसके बाद योग, तो सभी का इसमें जीरो तीन पे है और इसमें भी कुछ पैसा आया, पच्चीस हज़ार यहाँ भी आय के रूप में प्राप्त हुआ रिसिप्ट में, और सभी का योग अंततः यहाँ पे लिखा जाएगा। तो पच्चीस पच्चीस यहाँ पे सपोज कीजिए कि पचास हज़ार रुपया रिसिप्ट हुआ, प्राप्त हुआ। उसके बाद इसी प्रकार से राइट हैंड में यानी कि जो पेमेंट्स है, भुगतान है, किनको किया गया है, तो यहाँ भी दिनांक उसी प्रकार से लिखा जाएगा। फिर विवरण यहाँ पे लिखा जाएगा कि फिर खाता पृष्ठ, फिर कितनी रकम भुगतान की गई, फिर उसका योग पुनः यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे पचास हज़ार रुपया अंततः हो जाना चाहिए। और आय यह है पचास हज़ार रुपये, व्यय है पचास हज़ार रुपये, उसके बाद शेष राशि अंततः हमें प्राप्त हो जाएगी शून्य रुपया। तो इस प्रकार से जो PFMS खाता के माध्यम से PPA_Generate करके वेंडर को राशि दी जा रही है, तो उसका जो कैश बुक का संधारण होगा संभवतः इसी प्रकार से होगा। और अधिक क्लियरेंस होने पे जब हम लोग इस पे काम करने लगेंगे तो निश्चित रूप से जो भी इसमें त्रुटि होगी, जहाँ पे इसको सुधार करने की आवश्यकता होगी, हम लोग अगले वीडियो में ज़रूर करेंगे। बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित थे। Thanks for watching, good bye.